नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पल्लवी सिंह। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। आगामी राष्ट्रपति चुनाव के लिए झारखंड के पूर्व राज्यपाल और आदिवासी नेता द्रौपदी मुर्मू को भारतीय जनता पार्टी ने एनडीए का उम्मीदवार घोषित किया। द्रौपदी मुर्मू 18 जुलाई को होने वाले राष्ट्रपति चुनाव में विपक्ष के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा के खिलाफ मैदान में है। लेकिन फ़िलहाल एक आदिवासी महिला को राष्ट्रपति पद का दावेदार बनाए जाने पर बीजेपी नेताओं में खुशी की लहर देखी जा रही है। द्रौपदी मुर्मू को शुभकामनाएँ देने के साथ ही मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान गुरुवार को खुद आदिवासी पोशाक पहनकर खुशी व्यक्त करते नज़र आए। इस दौरान सीएम शिवराज नाचते हुए भी नज़र आए हैं। दरअसल द्रौपदी मुर्मू को एनडीए की राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार बनाए जाने पर एक आभार कार्यक्रम के आयोजन के दौरान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने खुशी से नाचते हुए उन्हें देखा गया। फ़िलहाल शिवराज सिंह चौहान ने ट्विटर पर एक ट्वीट भी किया है, जिसके माध्यम से ये जानकारी दी गई कि उन्होंने द्रौपदी मुर्मू जी के नामांकन पत्र में फ़र्स्ट सेकेंडर के यानी प्रथम समर्थक के रूप में हस्ताक्षर किए हैं। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह एक बार फिर से विवादों में आ गए हैं। दरअसल दिग्विजय सिंह ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया। इसमें वीडी सावरकर को लेकर विवादित बातें कही गई हैं और वहीं अब सावरकर को लेकर विवादित वीडियो शेयर किए जाने पर बीजेपी ने दिग्विजय सिंह पर तीखा पलटवार किया है। विश्वास सारंग ने दिग्विजय सिंह पर पलटवार करते हुए कहा कि दो टके के लोग अपनी ब्रांडिंग करने के लिए सावरकर पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। दिग्विजय सिंह ने दरअसल अपने एक ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया है। इस वीडियो में वरिष्ठ पत्रकार दिखाई दे रहे हैं जो कि किसी कार्यक्रम के मंच से बोल रहे हैं। इस विवादित वीडियो में पत्रकार ने आरोप लगाया है कि सावरकर पर एक ब्रिटिश महिला से दुष्कर्म की कोशिश का आरोप लगा था। वीडियो में टाकले ने यह भी आरोप लगाया कि सावरकर को ब्रिटिश सरकार से साठ रुपए प्रति माह की पेंशन मिलती थी, जो आज के समय में करीब एक से सवा लाख रुपए होती। आरोप यह भी लगाया गया कि सावरकर ने दस बार दया याचिका भी दाखिल की थी। और इस बीच रुख करेंगे दमोह की ओर। दमोह विकासखंड के अंतर्गत समस्त मतदान केंद्रों पर सामग्री वितरण की जा चुकी है। यहाँ पर दमोह शहर के पॉलिटेक्निक कॉलेज परिसर से चुनाव शुरू होना है और कल यानी कि 25 जून को मतदान किया जाएगा। आपको बता दें, रिटर्निंग ऑफिसर दमोह विकास अग्रवाल और विनोद जैन सहायक रिटर्निंग ऑफिसर मतदान दलों के लिए मतदान पेटी, मतदान पत्र और मतदाता सूचियों की चिन्हित प्रति सहित दो प्रांतीय स्ट्रांग रूम में प्रदान किए जा रहे हैं। लगभग आपको बता दें कि अलग अलग वितरण के लिए काउंटर बनाए गए जहाँ से वितरित हो रहे हैं। मतदान प्रकोष्ठ के लिए कागज़ के पट्टे का वितरण भी किया जा रहा है। प्रेक्षक राज्य निर्वाचन आयोग श्री अनंत नारायण अरोड़ा ने यहाँ पर अवलोकन किया और इसी के साथ साथ वो वितरित की गई सामग्री की भी जानकारी ले रहे हैं।
इसी के साथ ही दमोह एसडीएम गगन विशेष, प्रकाश गौतम समेत और भी ज्यादा अधिकारी और अफसर मौजूद रहे। सभी पीठासीन और अन्य साथी बारीकी से मिलान का चुनाव सामग्री ले रहे हैं और इसी बीच लगातार अनाउंसमेंट भी की जा रही है कि दमोह विकासखंड में होने वाले चुनाव को लेकर कल मतदान की तैयारियाँ पहले से ही की जा रही हैं। आज भी सभी पार्टियाँ मतदान केंद्र पहुँच जाएँगी, जहाँ पर पार्टियाँ रवाना की जा रही हैं। और इस बीच आपको ये भी बता दें कि नायब तहसीलदार रंजना यादव, उनके साथ साथ पूरा पुलिस प्रशासन पंचायत चुनाव में देर सुबह से ही तैनात है। और इस बीच दमोह जिले के देहात थाना क्षेत्र के सरखड़ी गाँव में एक वृद्ध को उसी के बड़े भाई ने गोली मार दी है। सीने में गोली लगने की वजह से पीड़ित की हालत काफी गंभीर हुई है और गंभीर हालत में पीड़ित को इलाज के लिए दमोह जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि पीड़ित का इलाज दमोह के जिला अस्पताल में जारी है और मौके पर देहात थाना प्रभारी विजय सिंह राजपूत और सागर नाका चौकी प्रभारी गरिमा मिश्रा फोर्स के साथ जिला अस्पताल पहुँचे। इस बीच उन्होंने पीड़ित से जानकारी लेने की कोशिश की और पुलिस ने बताया है कि पीड़ित अभी बाहर से आया था और जमीनी विवाद को लेकर बड़े भाई रमेश ने उसे गोली मार दी है। इसे गंभीर हालत को देखते हुए दमोह जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहाँ उपचार जारी है। हालाँकि पुलिस मामले की जाँच में जुट चुकी है। गंभीर घायल संतोष पटेल, जिसके पिता भगवान दास पटेल हैं, उनकी उम्र करीब सत्तावन वर्ष है और वो सरखड़ी के निवासी बताए जा रहे हैं।
अभी डायल हंड्रेड से सूचना प्राप्त हुई थी कि एक संतोष पटेल निवासी सरकड़ी के, इनको गोली लगी है और ये अस्पताल में आए थे। तो तत्काल सूचना पर हम लोग आए हैं और ये पता चला है कि इनके भाई भाई का विवाद है, इनके सगे भाई हैं रमेश पटेल। इनकी ज़मीन संबंधी विवाद है तो इन, जब इस विवाद को लेकर उसने गोली मार दी। अभी होश में है, एफ I R लेके वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
और देवास में हार्ट अटैक से एक कोटवार की मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि कोटवार चुनाव ड्यूटी के लिए खाते गाँव जा रहा था, लेकिन इसी दौरान हार्ट अटैक आने की वजह से कोटवार की मौत हो गई है। मिली जानकारी के अनुसार गुरुवार की शाम को ही चुनाव ड्यूटी के लिए बस के जरिए 50 साल का एक कोटवार मोहन पहुँच रहा था खाते गाँव, लेकिन इसी दौरान बीएनपी थाने से आगे बस में बैठे बैठे ही अचानक आवास नगर में उनकी तबीयत बिगड़ गई। इस बीच सीने में दर्द होना शुरू हुआ, जिसके बाद परिजनों को सूचना देकर बस से उतरकर उन्हें अस्पताल भेज दिया गया। यहाँ आपको बता दें, जाँच के बाद डॉक्टर ने कोटवार को मृत घोषित कर दिया है। शव का पंचनामा भी किया जा रहा है और आपको बता दें कि इस दौरान शव का जो है पंचनामा किया गया और परिजनों को सूचना दी गई। और इसी के बाद कोटवार मोहन की खाते गाँव में चुनाव में ड्यूटी लगी थी, जिसकी जानकारी मिली है और जिला अस्पताल के डॉक्टर ने हार्ट अटैक से मौत की आशंका जताई है। बहरहाल परिजन विजेंद्र ने बताया कि मोहन सिंह सोनकच्छ क्षेत्र के ग्राम कुमालड़ी के रहने वाले थे। उनके खाते गाँव में गाँव ककरिया मतदान केंद्र क्रमांक नंबर नवासी में ड्यूटी लगी थी और रास्ते में ही तबीयत खराब हुई तो वो बस वाले ने उन्हें नीचे उतार दिया। सूचना पर मौके पर पहुँचे और उन्हें अस्पताल लेकर पहुँचाया गया, लेकिन इसी दौरान डॉक्टर ने जाँच कर उन्हें मृत घोषित कर दिया।
एक व्यक्ति को मृत अवस्था में लाया गया था। मृतक का नाम मोहन है पिता छोगालाल, उम्र 50 वर्ष है। ये सोनकच्छ के पास कुमारली गांव के रहने वाला था। इसकी चुनाव में ड्यूटी लगी थी, तो ये कहीं बस से जा रहा था, तो आवास नगर के आसपास कहीं इसको तकलीफ हुई होगी, तो वहाँ से इसे लाया गया था। जब अपने जब लाया गया था तो ये मृत अवस्था में लाया गया था। इसकी इसको अपन को पोस्टमार्टम के लिए शिफ्ट करवा।
घटना हमारे अंकल जी है, चौकीदार है ग्राम कुमारडी के और खातेगांव में इनकी खातेगांव तहसील में ग्राम कांकरिया में इनकी ड्यूटी थी।
हाँ। हाँ।
चुनाव के दौरान ये वहाँ जा रहे थे, यहाँ देवास से वहाँ जा रहे थे कांकरिया और रास्ते में इनकी अचानक तबीयत खराब हुई तो बस वाले ने इनको आवास नगर उतार दिया रास्ते में।
अच्छा अच्छा। तो फिर आपको कैसे खबर लगी भैया?
मेडि वहाँ मेडिकल वाले ने फ़ोन लगाया कि बोले ये जो भी आपके परिजन हैं इनकी तबीयत खराब है, आप इनको यहाँ से ले जाओ।
हाँ।
जब मैं वहाँ पहुँचा, वहाँ से उनको एमजी हॉस्पिटल लेकर आया और यहाँ पे डॉक्टर ने बताया, बोले ये।
अच्छा।
और दमोह जिले के देहात थाना क्षेत्र के अंतर्गत समुदाय विशेष की एक लड़की के साथ छेड़छाड़ का मामला सामने आया। इसके बाद बड़ी संख्या में लोग दमोह देहात के थाना क्षेत्र में इकट्ठा हुए और यहाँ पर पुलिस में मामले दर्ज कराया गया है, लेकिन पुलिस के द्वारा पूरे मामले की जाँच की जा रही है। दमोह देहात थाना प्रभारी विजय राजपूत के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि लड़की के पिता के द्वारा ये जानकारी दी गई और मामला दर्ज कराया गया। इसके बाद पुलिस की टीम आरोपी की तलाश में जुट गई है और पुलिस के द्वारा पूरे मामले की जाँच की जा रही है। हालाँकि बड़ी संख्या में इस दौरान लोग जो हैं, समुदाय विशेष के लोग देहात थाने में एकत्रित हुए और इस बीच शहर में लगे क्षेत्र के इस प्रकार की घटना से सनसनी फैल गई है।
ये मोहम्मद अकबर सुल्तान जो साउथ गड्ढा के पास में रहते हैं, ये अपनी बच्ची के साथ में रिपोर्ट के लिए आए छेड़छाड़ के लिए। वहीं के निवासी ने एक कोई लड़का है, इसने छेड़छाड़ की है। पुलिस लगी हुई है, उसको पकड़ने के लिए गई हुई टीम रवाना कर दी है और एफ I R की जा रही है, जो भी विधि सम्मत कार्रवाई होगी की जाएगी।
और खबर अब मध्य प्रदेश से है, जहाँ पर एएसआई को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया। यहाँ एएसआई पर लोकायुक्त पुलिस ने कार्रवाई की है। साथ ही साथ लोकायुक्त पुलिस की टीम ने होमगार्ड के डिस्ट्रिक्ट कमांडेंट कार्यालय में एएसआई को दस हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ा है। एएसआई पर यह आरोप है कि उसने एक होमगार्ड सिपाही को नामांकन रद्द करने की धमकी दी थी और इसी अवध में उसने ये रिश्वत की मांग की। अब आपको बता दें कि छिंदवाड़ा में होमगार्ड सिपाही ने शिकायत दी है कि वो दो साल से अपनी नियुक्ति पर उपस्थित नहीं हुआ, जिसके कारण उसकी किट को जमा करवा लिया गया है और कुछ महीने पहले ही अधिकारियों द्वारा उसे वापस काम पर रख लिया गया था। लेकिन उसकी अनुपस्थिति वाले समय की बात करते हुए एएसआई ने उससे पंद्रह हजार रुपए बतौर रिश्वत की मांग की। बिना रिश्वत के एएसआई उसका रजिस्ट्रेशन नहीं कर रहे।
अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। छत्तीसगढ़ से खबर सामने आई है, जहाँ दुर्ग जिले के कलेक्टर ने आज अधिकारियों के साथ वन होम वन ट्री महाअभियान को सफल बनाने के लिए और युद्ध स्तर पर कार्य करने के निर्देश दिए हैं। तो वहीं घरों को हरियाली से गुलजार करने का वन होम वन ट्री महाअभियान इस साल 6 जुलाई को आयोजित किया जाएगा। इसी तरह से जिले में मनाए जाने वाले हरियाली दिवस और हरियाली का ये सबसे बड़ा अभियान लगातार तीसरी बार आयोजित किया जाएगा। इसी के साथ ही जिले के कलेक्टर ने आज अधिकारियों से इस महाअभियान को सफल बनाने और युद्ध स्तर पर कार्य करने के निर्देश दिए हैं। कलेक्टर आगे उन्होंने कहा कि अपने वातावरण को बेहतर और सुंदर बनाने के लिए पौधारोपण बेहद जरूरी है, इसीलिए दुर्ग जिले में नागरिक इससे मायने में बहुत उत्साही नजर आए। कहा यह भी गया कि उन्होंने पिछले दो सालों से लगातार अपने घरों में पौधारोपण किया है। साथ ही साथ जिन लोगों ने अपने घरों में पौधे लगवाए हैं वो अब बड़े हो गए हैं और इस बैठक में अपर कलेक्टर समेत कई अन्य अधिकारी भी मौजूद रहे। और इस बीच बढ़ते अगली खबर की ओर, राजनांदगांव से खबर सामने आई है, जहाँ पुलिस में पदस्थ एएसआई तुकाराम बाग को उत्कृष्ट कार्य करने के लिए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राष्ट्रपति सराहनीय सेवा पदक से प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया। आपको बता दें कि इस बीच राजनांदगांव के एसपी संतोष सिंह ने एएसआई तुलाराम बाग को राष्ट्रपति द्वारा दिए गए प्रशस्ति पत्र को लेकर उनके हाथों से सौंपा और इसी के साथ ही तुलाराम बाग को बधाई दी है। दरअसल थाना डोंगरगढ़ में पदस्थ एएसआई तुलाराम बाग को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा उनके उत्कृष्ट कार्य के लिए ये सम्मान दिया गया है। साथ ही इस बीच एएसआई तुकाराम को 30 सालों से पुलिस विभाग में सेवा प्रदान करते हुए क्राइम ब्रांच, खुफिया विभाग समेत कई अन्य विभाग की जिम्मेदारी उन्होंने संभाली। इसी के साथ ही विभाग द्वारा दिए गए कार्यों को पूरी निष्ठा के साथ उन्होंने पालन किया है और अपनी उत्कृष्ट सेवा दी। और इस बीच मध्य प्रदेश में चुनाव शुरू हैं और ऐसे में पंचायत चुनाव और निकाय चुनाव का दौर जारी है। इसी बीच प्रत्याशियों और समर्थकों और पार्टी नेताओं के बीच अनबन की खबरें भी लगातार सामने आ रही हैं। ऐसे में छोटे मोटे विवाद भी चुनावी दौर में होते ही रहते हैं। इस बीच छतरपुर से चुनावी विवाद में खूनी संघर्ष का मामला सामने आया। बताया जा रहा है कि जिले के बराजखेरा में दो प्रत्याशियों के समर्थक आपस में भिड़ गए। इस बीच जमकर गोलियाँ भी चली और घटना में कई लोग घायल भी हुए हैं। पूरा मामला छतरपुर जिले के कोतवाली थाना इलाके में आने वाले बराइच खेरा का है। यहाँ पर पंचायत चुनाव के विवाद में खूनी संघर्ष हुआ और साथ ही आपको बता दें कि दो पंचायत प्रत्याशियों के समर्थक आपस में भिड़ गए। इसी दौरान दोनों पक्षों में जमकर गोलियाँ चली और इस घटना में दोनों पक्ष के चार चार लोग घायल हो गए हैं। बताया ये भी जा रहा है कि घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहाँ उनका इलाज जारी है।
और इस बीच मध्य प्रदेश महिला उद्योग की अध्यक्ष और कांग्रेस नेत्री शोभा ओझा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। इसकी जानकारी उन्होंने एक प्रेस वार्ता में दी और इंदौर की एक प्रेस क्लब में आयोजित प्रेस वार्ता में शोभा ओझा ने प्रदेश सरकार पर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि सरकार में अगर महिलाओं के प्रति जरा भी संवेदना होती तो महिलाओं को न्याय दिलाने वाले राज्य महिला आयोग को भंग करने की कोशिश नहीं करते। उन्होंने आगे ये भी कहा कि पुलिस की असंवेदनशीलता और न्याय में देरी के लिए प्रदेश की बीजेपी सरकार जिम्मेदार है। महिलाओं के अधिकारों के लिए मेरी लड़ाई जारी रहेगी। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि महिलाओं के खिलाफ अत्याचारों के खिलाफ वो सालों से आवाज बुलंद कर रही हैं, उन्हें इंसाफ दिलाने का प्रयास करती आ रही हैं और इसीलिए अब बहुत भारी मन से राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष के पद से उन्होंने त्याग पत्र दिया। उन्होंने ये भी कहा कि मेरा मकसद उन्मुक्त और खुले मन से पीड़ित, शोषित और दमित महिलाओं की व्यथा और उनकी वेदना को स्वर देने का काम करना है और मैं अन्य मंचों से ये काम जारी रखना चाहती हूँ। और इसी के साथ ही फिलहाल के लिए बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Aaryaa News.